Hello my YouTube family, welcome back to my channel Aadya family channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे गाइस। मैं भी बहुत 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 अच्छी हूँ और काफ़ी दिनों बाद इतना मैं खुश होकर के ब्लॉग शुरू कर रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं अपना home tour अपने घर का आप लोगों को कराऊँगी। तो आप लोगों की ही डिमांड पर मैं ये home tour कराने जा रही हूँ। तो होप you guys आप लोगों को मेरा घर घूम करके अच्छा लगेगा। तो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करिएगा। और हाँ, मेरे जितने भी व्यूवर्स हैं, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं और जो मेरे एकदम मुझे फैमिली के जैसे प्यार करते हैं, उनकी जो प्यारे प्यारे कमेंट्स हैं वो सब पढ़ करके ना मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और शायद कुछ मेरे सब्सक्राइबर हैं जो मुझे इतना चाहते हैं कि मुझे मेरे घर में रहता देख करके उन्हें बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है और वो खुशी उनकी कमेंट्स में झलक रही है। तो आप सभी का दिल से thank you. और एक आ, मतलब एक मेरी सब्सक्राइबर हैं अंजू त्रिपाठी, उन्होंने ये भी मुझे कमेंट किया कि बहुत ही जल्दी आपका घर बन गया। तो हाँ डियर, काफ़ी जल्दी ही तैयार हुआ है, हालांकि अभी पूरी तरीके से तैयार नहीं है। मतलब एक्चुअली अगर अगर बात करी जाए कि हर चीज़ होने के बाद अगर शिफ्टिंग करते तो थोड़ा सा टाइम और लगता, लेकिन अभी पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ है। लेकिन मुझे ना इतनी हड़बड़ी थी अपने ही घर में आने की, मुझे लग रहा था कितना जल्दी तैयार हो और मैं अपने घर में जाऊं। तो मैंने दो तीन बारी आपके साथ रेंट के घर का home tour तो शुरू शेयर किया हुआ है, जहाँ भी मेरी शिफ्टिंग हुई है, लाइक मैं बनारस रही हूँ या लखनऊ रही हूँ, जहाँ भी रही हूँ तो मैंने वहाँ का home tour आप लोगों के साथ शेयर किया है। और अब पहली बार मैं अपना रियल home tour आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, अपने घर का home tour. तो <clears throat> अभी टाइम हो रहा है दोपहर का और सारी चीज़ों से मैं फ्री हो चुकी हूँ। तो चलो अभी हम आपको घुमाते हैं अपना घर। और हाँ, बहुत सारे लोगों की बहुत सारी एक्सपेक्टेशन होती है कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, लेकिन मैं एक चीज़ बोलना चाहती हूँ कि घर कैसा भी हो, बस उसके साथ जो आपके इमोशंस होते हैं ना, वो इतने ज़्यादा, मतलब आप इमोशनली इतना जुड़े होते हैं कि अपना घर हर किसी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। वैसे तो आ, क्या बोलते हैं कि बहुत अच्छे अच्छे भी घर होते हैं, बहुत कम अच्छे भी होते हैं, जैसे भी है। तो मेरा घर मेरे लिए बहुत अच्छा है और आप लोगों को पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। और हाँ, अगर नहीं पसंद आता है तो प्लीज़ निगेटिव कमेंट मत करना, क्योंकि मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए आपसे पर्सनली मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ। तो चलो पहले बातें कम करते हैं और आपको घुमाते हैं अपना घर।
सो फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको स्टेयर्स से फर्स्ट फ्लोर में लेकर के चल रही हूँ, क्योंकि हम लोग फर्स्ट फ्लोर में ही शिफ्ट हुए हैं। नीचे ग्राउंड फ्लोर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, वहाँ पर अभी काफ़ी कुछ काम बचा हुआ है, तो जिसके कारण से हम ऊपर वाले ही पोर्शन में शिफ्ट हुए हैं। तो इस तरीके से सीढ़ियों से ऊपर जाना है और देख सकते हो अभी हम ऊपर आ गए हैं और सबसे पहले मैं आप लोगों को लेके चलूँगी बालकनी में। पहले आपको बालकनी एरिया दिखाती हूँ क्योंकि ये मेरी फेवरेट जगह होती है। मुझे बालकनी एरिया बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है और इसी कारण से ना मुझे कभी भी किसी भी घर में फ़र्स्ट फ्लोर में रहना बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो यहाँ पर क्लीनिंग का सामान वगैरह रखा हुआ है और अभी ऐसे ही कुछ थोड़ा बहुत सामान मैंने शिफ्ट किया हुआ है, थोड़ा ऐसे ही रखा हुआ है। तो जिसके कारण से बहुत अच्छे से सामान आपको सेट नहीं मिलेगा, काफ़ी कुछ बिखरा हुआ है। क्योंकि home tour के लिए कई सारे कमेंट आए तो मैंने कहा चलो आप लोगों को मैं home tour ही पहले करा देती हूँ घर का। और देख सकते हो यहाँ पर मैंने तुलसा मैया लगाया हुआ है और ये तुलसा मैया मुझे भाभी ने गिफ्ट करी है तो बहुत अच्छा लग रहा है और ये मेरे लिए ना बहुत ही अनमोल गिफ्ट है। तो अभी देख सकते हो इस तरीके से कुछ हमारा बालकनी का एरिया है और इसमें जो टाइल्स लगी हुई है वो वुडन टाइल्स लगी हुई है। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुझे पसंद आती है क्योंकि जब हम पहले जहाँ पर रह रहे थे रेंट पे, वहाँ पे भी वो बाहर के एरिए में वुडन टाइल्स ही लगी हुई है तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये है हमारे घर के बाहर का व्यू, कुछ इस तरीके से दिखता है। और अभी मैं आपको लेके चलती हूँ अब अंदर की तरफ और फिर आपको अंदर घुमाती हूँ। तो इस तरीके से हमें जाना है अंदर। और अभी अक्षत आद्या सब मस्ती करने में लगे हुए हैं। सुबह मॉर्निंग में ही मैंने ये ब्लॉग शूट किया था home tour का, तो अभी मॉर्निंग का ही टाइम हो रहा है, दिन का समय है, उजाला हो चुका है अच्छे से। तो अभी ये है हमारा लॉबी एरिया, यहाँ पर आपको लॉबी एरिया आप यहाँ पे दिखाती हूँ। और ये है फ्रिज। फिर आपको लेके चलते हैं ड्राइंग रूम में। तो ये है ड्राइंग रूम और जिसमें गेस्ट रूम, ड्राइंग रूम, जो कुछ भी आप बोलते हो, मैं तो ड्राइंग रूम ही बोलती हूँ। और यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से अभी पूरा खाली है, कुछ भी सामान ज़्यादा नहीं है। कुछ फ़ोटोज़ हैं जो कि मैंने लगवा दी है, अक्षत आद्या की हैं और एक दो भगवान की फ़ोटोज़ हैं, तो वो सारी मैंने लगवा दी हैं। और ड्राइंग एरिया अभी ऐसे ही खाली पड़ा हुआ है, टीवी का टीवी वगैरह भी अभी सेट नहीं हुआ है। तो जैसा कि मैं बार बार बता रही हूँ कि अभी मैं पूरा घर सेट नहीं कर पाई हूँ और अभी थोड़ा थोड़ा करके ना काम होता रहेगा, कुछ ना कुछ होता रहेगा। तो बस अभी यही सिंपल सा हमारा घर है, तो देख लीजिए आप लोग भी। और अब चलते हैं अंदर की तरफ। और घर बनवाने में कितना भी काम क्यों ना कर लो, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बाकी रह जाता है। तो अभी इसमें तो बहुत कुछ बाकी है फ़िलहाल। अभी बहुत सारा वुडन का काम बाकी हुआ है, लकड़ी वाला, अभी कैबिनेट वगैरह टीवी का बनवाना है, तो जो धीरे धीरे होता रहेगा। तो हमने शिफ्टिंग कर ली। और ये पीछे जो आपको सामने दिख रहे हैं दोनों बेडरूम है। और ये जो लॉबी एरिया है वो मैं आपको, अब मैं आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट अपने किचन में लेके चलती हूँ। तो ये इस तरीके से ओटीएस निकला हुआ है और ये है हमारा किचन। तो किचन और ओटीएस मेरा अटैच है ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन किचन में बना रहे, रोशनी बनी रहे, हवा भी प्रॉपरली आती रहे। तो बस ये किचन है और किचन अभी भी मेरा सिंपल सा ही बना है। बाद में मैं इसको पूरा मॉडुलर नहीं, सेमी मॉडुलर बनाऊँ। और किचन मेरी सेट हो चुकी है, बस किचन को सजाना बाकी है और किचन में काफ़ी कुछ है, मुझे चेंजेस करने हैं, वो मैं धीरे धीरे ही करूँगी। काफ़ी कुछ किचन के लिए नई चीज़ें लेकर के आनी है और बहुत सारे जो मिस मैच डिब्बे वगैरह वो हटाने हैं और कुछ मैचिंग मैचिंग डिब्बे ही लाऊँगी किचन के लिए। तो किचन को भी मैं धीरे धीरे ही सेट करूँगी। तो अभी आपको पास से दिखा दे रही हूँ, फिर हम चलते हैं बेडरूम में। तो दो बेडरूम बने हुए हैं पीछे, तो एक ये बेडरूम है जिसमें वार्डरोब बन चुकी है, कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हो और ये रूम है, मैं दोनों साइड से दिखा देती हूँ। इधर अभी खाली पड़ा है, यहाँ बेड पड़ेगा और इस साइड ट्रॉली बैग वगैरह, मेरा कुछ कपड़े वगैरह चेयर में रखे हैं वो सारी। और एक ये बड़ी सी विंडो है जो कि ओटीएस में ही खुलती है और यहाँ पर ये डोर है और ऐसे मैं पूरा चारों तरफ से रूम का आपको दिखाती हूँ। और दूसरा जो डोर है वो पीछे आंगन में खुल रहा है। तो अब मैं आपको लेके चलती हूँ पीछे आंगन की तरफ। तो ये है आंगन वाला एरिया और ये हमने काफ़ी बड़ा रखा है जिससे थोड़ा सा हवा, रोशनी, घर में प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहे। और ये मैंने इस तरीके से पत्थर की रैक बनवा दी है जिसमें काफ़ी कुछ क्लीनिंग का सामान आ जाता है और ये जाल भी लग चुका है इसमें और ये मच्छर वाला भी जाल फिट हो गया है जिसके कारण से मच्छर वगैरह नीचे से ना आए। और इधर साइड लगा हुआ है एक वॉश बेसिन और मिरर भी लगा हुआ है और वॉशिंग मशीन का भी वहाँ पे कनेक्शन दिया गया है। तो बाहर ही यहाँ पर आंगन में मैं वॉशिंग मशीन भी रख सकती हूँ। और ये उसके बाद ये है हमारा बाथरूम और इसमें जो टाइल्स लगी हुई वो अक्षत को बेसिकली बहुत ज़्यादा पसंद आ रही थी। तो ये पर देख सकते हो इस उनको यहाँ पर एक पूल टाइप जो पानी का और ये पत्थर का इस टाइप का जो टाइल्स है ये अक्षत की ही पसंद का लगा हुआ है। तो ये है हमारा बाथरूम और बाथरूम में, में भी काफ़ी स्पेस है जहाँ पर हम आराम से वॉशिंग मशीन रख सकते हैं। वॉशिंग मशीन का भी कनेक्शन दिया हुआ है। और उसके बाद मैं आपको लेके चलती हूँ दूसरे वाले बेडरूम में। तो ये अभी वॉशिंग मशीन निधि ने अंदर ही कर दिया है और इसका भी जो दूसरा डोर है वो पीछे आंगन की तरफ ही खुल। और यहाँ पर मैंने यहाँ पर पूजा घर अपना बनाया हुआ है इस रूम में। तो ये देख सकते हो अभी यहीं पे मैंने टेम्परेरी पूजा घर बनाया हुआ है। बाद में मैं इसको पार्टीशन करा करके जो वुडन वाला पूजा घर बनता है अलग से उसको करवा दूँगी, क्योंकि पूजा घर ना थोड़ा सा अलग ही होना चाहिए जहाँ पर हम बिना नहाए और या फिर कहीं से भी आए जाएँ तो छू ना सके। तो ये दूसरा वाला बेडरूम है और अब मैं आपको लेके चलती हूँ लॉबी की तरफ और वहाँ पे अभी हमारा बेड रखा हुआ है लॉबी में। टीवी भी अभी सेट नहीं हुई है तो वो इसी रूम में रखी हुई है। और अभी आपको लॉबी एरिया दिखाते हैं, फिर मैं आपको अपनी छत भी लेके चलूँगी, छत भी घुमाऊँगी। तो ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से है लॉबी एरिया। इधर साइड बेड रखा हुआ है और सामने वॉल पे जो है वॉच लगी हुई है, तो यहाँ से आराम से टाइम भी देख सकते हैं। और अभी लेके चलते हैं आप लोगों को छत में और कुछ ऊपर का नज़ारा आपको दिखाते हैं। मौसम पिछले दो तीन दिनों से बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, बारिश वाला पूरा हो रखा है। तो अभी पानी, बारिश और थोड़ा थोड़ा सा पानी दीवालों में आया क्योंकि दो दिनों से भी लगातार बारिश हो रही है। तो अभी ऊपर आपको दिखा देते हैं, लाइट वगैरह भी मैंने जला दी है क्योंकि थोड़ा सा अंधेरा अंधेरा सा ही आ रहा था कैमरे में क्योंकि अंधेरा हो रखा है। जब धूप नहीं निकलती तो घरों के अंदर वैसे भी थोड़ा थोड़ा सा अंधेरा ही बना रहता है। और अभी यहाँ पर पेंट नहीं हुआ जिसके कारण डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं हो रही है। पीओपी की डिज़ाइन बहुत अच्छी बनी हुई है, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो अभी तो क्लियरिटी से साफ़ नहीं दिख रहा है क्योंकि जब अच्छे से पेंट हो जाएगा तब ना असली घर उभर करके सामने आएगा। और अब हम चलते हैं ऊपर की तरफ और अभी आपको हम दिखाते हैं छत, जो कि आप थोड़ा बहुत वीडियो में देख चुके हैं, बट फिर से एक बार हम आपको चारों तरफ छत का नज़ारा घुमा देते हैं। और मेरा मन भी कर रहा था कि मैं थोड़ा सा छत पे घूम करके आऊँ वीडियो बनाते बनाते, तो इसलिए मैं आप लोगों को लेकर के आ गई हूँ। और यहाँ पर ये एरिया है जिसको मैंने as a store room use किया हुआ है। यहाँ पर जितना एक्स्ट्रा सामान है वो सभी ऐसे का ऐसे ही जैसे था वैसे ही ला करके रख दिया गया है। अभी धीरे धीरे सारा कुछ सेट करेंगे। और अभी सच सच पूछे तो इसमें बहुत सारा अभी काम बाकी है, वो अंदर अंदर फिनिशिंग का होता रहेगा। और इधर देख सकते हो कुछ इस तरीके से है। अभी यहाँ पे चार पांच गमले जो है वो रखे हुए हैं। और ये हनुमान जी का झंडा है जो मेरे गृह प्रवेश के टाइम लगाया गया था, तो अभी तक वैसे का वैसे ही लगा हुआ है। और बुरी नज़र के लिए बहुत सारे लोग उपाय करते हैं तरह तरह के, तो अभी तो हमारी बुरी नज़र से रक्षा हमारे हनुमान जी ही करेंगे, तो उन्हीं का झंडा लगा हुआ है यहाँ पर। और कुछ इस तरीके से छत का नज़ारा है, सुबह का समय है। तो चलो वीडियो का अब मैं यहीं पर एंड करती हूँ। पसंद आए तो लाइक कर देना, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर देना। और हाँ, अगर मेरी चैनल पे न्यू है, पहली बार आए तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन प्रेस करेंगे तो आपको सारे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। तो चलो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys. Aadya family channel, bye, take care.